ये केंद्र बिंदु से चार रिखाएं खीचते हैं जो चार पुर्शार्थों के सूचक हैं ये धर्म, ये अर्थ, कर्म और ये मुक्ष इन्हें बाहर से भीतर की ओरी खीचते हैं अब डक्षिन से वाम के ओर ये चार मुक्षियों की कामनाओं की रेखाएं खीचते हैं ये है सालोक्य अर्थात भगवान के लोख में रहना ये है सामिप्य अर्थात भगवान के समीप रहना ये है सारूप्य अर्थार भगवान के रूप में एकाग्र हो जाना और ये है साहुज्य अर्थार भगवान से जुड़ना और इन चारों रिखाओं के अंत में ये अंतकरन की रिखाई बनाते हैं जो है मन, बुध्धि, एहंकार और चेतना ये इन चारों का प्रतीक है और फिर भक्ति के चार्ड गुनों को बिंदुओं के रूप में दर्शाते हैं ये है श्रद्धा, मिश्वास, प्रेम और समर्पन और बन गया स्वास्ति